बेगूस राय जिले के तेघरा में एतिहासिक श्री कृष्ण जन्मोटसव मेले की तैयारी अब अंतिम चरण में है मंगलवार की रात्री 12 बजे भगवान श्री कृष्ण का जन्म रोहिनी नक्षत्र में होगा तेघरा का एतिहासिक श्री कृष्ण जन्मोटसव मेला इस साल सेत्ताहन विवर्ष के गौरव का इतिहास बनाएगा यह मेला श्री कृष्ण के जन्मस्थल गोकुल और वरिंदावन के बाद सबसे भव्यरूप में मनाया जाता है भारत में श्री कृष्ण जन्मोटसव मेले का स्थान दूसरा है इस मेले की चर्चा BBC के द्वारा ब्राड कास्टिंग में 90 के दशक में बराबर होती थी मेले को लेकर बाजार में सभी दुकानदारों के द्वारा अपनी जगह पर चयनित कर दुकान लगा दे कितने दिनों से आप यहां आ रहा है यहां आप लोग किस परेवजन के लिए आए हैं कि जन्मस्टमिका कहां आए हैं क्या चीज बेचते हैं आप पूर्स अर्टिफिसल सब है कितने से कितने तक यहां कि सव रुपे सलेके पनसो तक है 500 अ कहों से आप लोग आया है बनारसि में बनारसिया यह तक है कितने सालो creation अर्चम्य है तक तका नाम क्या आप लोगा है है लिए लोगाए है मेना तक बजा रहा है कितने कितने दॉमों का सहा मौनिः है मिलता है हर एक माल है 20 रुपिया का जो भी लिजेगा आप कहा मेला किस मेला में आए हैं लगाने के लिए आप इससे पहले भी कभी आए थे जो पताया था कि काफी ज्यादा हुआ भी रहता है इसलिए आए हैं दिये हैं और मेले में आए श्रद्धालूओं को मनोरंजन के लिए विभिन प्रकार के जूले से मैदान सजकर तयार है मेला में आए श्रद्धालू 27 अगस्त से 21 अगस्त तक तेघड़ा में महसूस करेंगे वरिंदावन और मतुरा जैसा द्रिश्य भगवान श्री कृष्ण के विभिन ज्हांकियां के लिए लगाये जाने वाली प्रतिमाओं को मूर्तिकार द्वारा अंतिम रूप दिया जा रहा है विभिन पंडाल में भगवान की श्री कृष्ण की भाव लीला, रास लीला, राधा बिरहा, कृष्ण सुदामा के मित्रता, महाभारत युद्ध सहित अन्य ज्हांकियां को मूर्तिकार द्वारा, मूर्तिकला को अंतिम रूप दिया जा रहा है